नमस्कार दोस्तों मेरा नामे आतत्म अगर मेरा वीडियो आपका दिलो दिमाग पे छाज़े तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना जिससे आने वाला वीडियो का हर एक नोटिफिकेशन आपका बस सबसे पहले पहुच नहीं करता यह असलियत में कोई टॉपिक नहीं यह जीवन्द अथा की दर्द भरी कानी दास्ता यह शायदी अगर आपको मैं सवाल को जो कि आप आज जिन्दा की हुए अप केसे आखों से देख पा रहे और मेरे बात को कानों से सुन पा रहे तो बिग्गान के छात्रे कहेंगे इनर्जी से और फिलोसफिक एस्टूटेने कहेंगे मन से दिमाग से समझ से सुच से ना जाने कितना तरह तरह की जाब देंगे मैं मान ले था हैं इनर्जी बहुत बरा पॉइंट है और मानता ही नहीं हक्यक्त है क्योंकि आमारा शरीर का जो समता तो इनर्जी से आता है और ताब अमारा यह औरगन काम कर भादा है लेकिन शरी के इनाजी असलियत में कहा से आता है खानेर से और खाना कहा से मिलता है बहुत कोई बोलेगा पैसे से और यही हमाना सबसे बरा मुर्कता है हम पैसे को इतना ही हमेत देते हैं एक हम हमारा जिवन ताता कोई भूल जाते हैं ये जिवन दता और कोई नहीं हमारा देश का किसान है अगर सब किसान फसले उत्पादन करना बंद करते तो पैसे से खाक खाना मिलेगा अगर खाना ही नहीं रहेगा तो समास राज़ने के शिक्षा कि ऐसा बार्थन में हो जाता है और खाना तब ही अमारा पास रहेगा जब किसान रहेगा मैं कहूँगा अगर आप भगवान को ना मने तो किसान को एक प्रगार से भगवान के रुब में मान ले ये मानने से आप काई फाइदा होगा क्योंकि आप जब अन्ने का एक दाना खाते तो इस अन्ने में तो ये सिर्फ अन्न नहीं होता असलियत में इसमें खिसानों का आत्मा बसा होता है क्योंकि धूप, बारिश, बार हर एक प्रकार की शंकट से जुस्ते हुए अपने खुन पचीना एक कर कि हमारा पास अपना मेनत का अन्न बिस्ता है इस सिर्फ में कह रहा हूं लेकिन उनका दर्थ मेहसूस करने का स्वंता हमरा अंदर नहीं है लेकिन उनका हम सर्मान तो कर सकते हैं उनके लिए हम लड़ तो सकते हैं उनका अधिकार के लिए हम आयन का काट गुराओं में तो ख़ड़ा हो ही सकते हमसे जो हो सा कि उतना था हम कहरी सकते है कभी किसी किसान के आखों में जरा कौर्ट से देखना तो उसका आखों में उनका दर्थ नजर आएगा लेकिन इसके बावजूद भी हर साल भारत में बहुत सारे किसाने सुसाइट करके मर जाता है और इससे बड़ी दुक्की बात और क्या हो सकते हमारे लिए मेरा एक का आखों उठाने से कुछ नहीं बदलने वाला अब सब को जागना होगा हमारे दिश्टी घुमाते हुए पॉलिटिक्स के बाहर लाना होगा जिससे हम किसान को दर्थ को मैसूस कर सके उसका दर्थ को समझ सके नजस्दिक से जान सके लेकिन मैं आज आज आपको उनका दर्थ थोड़ा मैसूस करना चाहूँगा शायरे के मातम से बया करना चाहूँगा कि उनका दर्थ कितना जोखिम होता है जब आप भी जान सके कि दर्ट अस्तियत में क्या होता है जमिन जल चुकी है आस्मान बाकी है सुके कोई तुमारा इम्तिहान बाकी है वो जो खेतों की मेरो पार उदास बेटी है उनकी आखों में अपता किमान बाकी है जमिन जल चुकी है आस्मान बाकी है सुके कोई तुमारा इम्तिहान बाकी है वो जो खेतों की मेरो पार उदास बेटी है उनकी आखों में अब तक इमान बाकी है बदल बरस दाना समय पार इस बार किसी के मकान गिर भी तो किसी का लगान बाकी है कौन आप कहा किसान से बात करते यूई रोज हसिन सपनों की बात करते गाउ से शेहर घुमने आये किसान ने क्या खूब लिखाए चिंता होबी थी चिंता यहा भी है गाउ से शेर खुमने आये एक किसान ने क्या खुम लिखाए चिंता वहावी थी चिंता यहावी है गाउ में तो केबल फसले ही खराब थी शेर में तो पुरी नसले ही खराब है मेहनत की मिसाने जिन बर दिनों का निशा है मेहनत की मिसाने जिन बर दिनों का निशा है हल चलाने में सहिंग को मिटा दिया और कोई नहीं हमारा देश का किसान है हल चलाने में सहिंग को मिटा दिया और कोई नहीं हमारा देश का किसान है छोटे छोटे हातों में चाले हो जाते इमान का सौदा करता है सिंदगे कीमत क्या जाने इमान की सौधा करता है सिंद्गी की कीमत क्या जाने जो फसल की कीमत देना सके और चांद की कीमत क्या जाने यूही जीते जी मुझे मत मरो पहले से मैं दुखी इंसान हूँ यूही जीते जी मुझे मत मारो पहले से मैं दुखी इंसान हो, मेरी मौत का कारण ही है कि मैं पेशे से एक किसान हो। इसके लिए में आपका पास क्रिट्यक करो। और इस वीडियो में लाता रूंगार सबका अगर अच्छा लगे तो मेरा चैनल को सबोर करना और मुझे आगे बरने में मतर्त करना जिस्ते में इस दुनिया में कुछ बदलब लासेगो आपके मत्यम से।